नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ पूनम, स्वागत है मेरे चैनल में। आज आपके साथ टिप का खजाना लेके आ गई हूँ। सारी टिप बहुत यूज़फुल है और इसको आप अपने घर में बहुत आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर करे हुए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
और आपसे एक निवेदन करना चाहूँगी कि आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं, अपने शहर या गांव का नाम ज़रूर मेंशन करें, जिससे कि मैं आपको थैंक यू बोल सकूं। और आज का थैंक यू जाता है प्रेम सरस्वत सरपंच जी को अनूपगढ़ राजस्थान से, पूर्वी जी को हिमाचल से, सुशील श्रीवास्तव जी को महाराजगंज से, विकास जी को जयपुर से, केशव गुप्ता जी को कुल्लू से, प्रमोद दुबे जी को ग्वालियर से, सुरेंद्र जी को उन्नाव से, सुधा जैन जी को गाजियाबाद से और कन्हैया लाल जी को गया से। तो आप सबको फिर से एक बार बहुत बहुत धन्यवाद कहूंगी और बिना देर करे हुए आज की पहली टिप स्टार्ट करूंगी। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है, रेसिपी पसंद आती है, टिप पसंद आती है तो मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आज की हमारी पहली बहुत ही खास टिप है बनाना को लेके। हम सब अपने घर में कभी ना कभी बनाना लाते हैं और बनाना मुझे लगता है लगभग हर घर में पसंद किया जाता है। इसको तो बच्चे भी बड़े चाव से खा लेते हैं। लेकिन आपको मैंने कई बार बताया है बनाना को काफ़ी लंबे टाइम तक आप कैसे सेफ रख सकते हैं। आज आपको एक और बढ़िया सा तरीका बताने वाली हूँ। कई बार जब हम बनाना लाते हैं ना तो आगे वाले बनाना सही रहते हैं, पीछे के बनाना गल जाते हैं। और ये प्रॉब्लम केवल हमारी गलती के कारण आती है। हम जब भी बनाना लाते हैं बनाना को सीधा रख देते हैं, तो कभी भी बनाना सीधे नहीं रखे जाते। बनाना को या तो किसी चीज़ में लटका दें या तो इस तरह उल्टा करके रख दें। अब आप देखेंगे कि जो बनाना दो से तीन दिन में ख़राब हो रहे थे वो बनाना चार से पाँच दिन तक इसी तरह रखे रहेंगे। तो थी ना एकदम कमाल की टिप, छोटी सी टिप थी लेकिन बड़ी यूजफुल थी, इसको अपनाइएगा ज़रूर। होप करती हूँ टिप पसंद आई हो। अगली टिप है साबूदाना को लेके। आज मैं आपको साबूदाना और साबूदाना के पानी दोनों चीज़ों का फ़ायदा बताने वाली हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी साबूदाना के फ़ायदे, आप सुन के चकित रह जाएंगे। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आप रोज़ एक छोटे चम्मच साबूदाना का इस्तेमाल करें, इससे कई तरह के स्वास्थ्य लाभ होते हैं। साथ ही साथ गर्भ में पल रहे बच्चे का विकास अच्छे से होता है। साबूदाना में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसमें फोलिक एसिड भी बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो बच्चे की हेल्थ में, बच्चे की ग्रोथ में मदद करता है। तो आप साबूदाना जरूर खाया करें, लेकिन एक चीज़ और ध्यान रखना है, साबूदाना जब भी खाना तो आपको अच्छे से पका के ही खाना है। अगर साबूदाना अच्छे से नहीं पका तो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। अब मैं बताऊंगी साबूदाने के पानी का इस्तेमाल। आपने साबूदाना यूज़ कर लिया, अब ये जो आप धोते हैं ना, साबूदाने का पानी निकलता है, इसको कभी भी आप ना फेंका करें। आप इसको हमेशा अपने घर के प्लांट में डाल दें। वैसे भी आप जो भी किचन में वेस्टेज निकलता है ना, जो भी वेस्ट चीज़ें निकलती हैं, उसको प्लांट में ज़रूर डाला करें। कई बार कई लोगों ने बोला है कि मैं प्लांट की कैसे देख रेख करती हूँ, तो मैं केवल अपने किचन की वेस्टेज चीज़ों से ही खाद बनाती हूँ और उसी से मेरे प्लांट बहुत हरे भरे और बहुत अच्छी इनकी ग्रोथ रहती है। कभी भी मैं मार्केट से कोई भी खाद नहीं लाती। अगर आप कोई भी छिलके वाली सब्जियां ले रहे हैं तो आप उनको गला दें, दो से तीन दिन के लिए गली रहने दें, उसके बाद आप उनका पानी इन पौधों में डालें, वापस पानी डाल दें और दो तीन दिन बाद फिर से आप उस पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। किचन में जितनी भी चीज़ें हम यूज़ करते हैं ना, सारी खाद के लिए उपयोगी होती हैं। और अगर आप इनका सही तरीके से अपने प्लांट में इस्तेमाल करते हैं तो आपको कभी भी मार्केट से फर्टिलाइज़र लाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो होप करती हूँ आज की ये टिप भी बहुत ज़्यादा पसंद आई हो और आपको बहुत अच्छे से समझ में आई हो। तो अब देख लेते हैं एक और बहुत अमेजिंग सी टिप। आज की ये भी टिप है बनाना को लेके। आज आपको बनाना का एक ऐसा इस्तेमाल बताऊंगी जिसके बारे में शायद ही आज तक आपने सुना होगा और जो लोग जानते हैं उनको नहीं बता रही हूँ, लेकिन जो लोग नहीं जानते हो इसके फ़ायदे देख के हैरान होने वाले हैं और इसको इस्तेमाल एक बार ज़रूर करिएगा क्योंकि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अब आपको बताऊंगी बनाना के राज। बनाना तो आपको पता ही कितना फ़ायदेमंद होता है, लेकिन जो बनाना का छिलका होता है ना, ये सेहत से भरपूर होता है। इसमें ऐसी ऐसी चीज़ें मिलती हैं जो आपको शायद ही और किसी दूसरे फ्रूट में मिलेंगी। हाँ जी, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, ये बनाना के छिलके में आपको अनगिनत लाभ मिलने वाले हैं। बनाना के छिलके में भरपूर मात्रा में calorie, carbohydrate, sugar, fibre, protein, potassium, vitamin A, calcium और आयरन समेत अनेकों पोषक तत्व मिलते हैं। और अगर आप रोज़ एक बनाना का छिलका खाते हैं तो कभी भी आपको कैल्शियम की कमी नहीं होती, साथ ही साथ पूरे शरीर को ये मजबूत बनाता है। लेकिन आज हम इसको खाएंगे नहीं, आज हम इसका कुछ डिफरेंट इस्तेमाल करने वाले हैं। आज मैं इसको फेस पे ग्लो बढ़ाने के लिए यूज़ में लेने वाली हूँ। आपको पता है जब इतनी चीज़ें इसमें मिलती हैं तो यह हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद है। अब हम लोग मार्केट जाते हैं, पार्लर जाते हैं, बहुत महंगे महंगे फेशियल कराते हैं, लेकिन उन फेशियल किट में भी ये सारी चीज़ें नहीं मिलती हैं। तो आपको क्या करना है, आपको इस तरह बनाना का छिलका लेना है, थोड़ा सा इस तरह मसलना है जिससे इसका पल्प बाहर आ जाएगा और बस पूरे फेस पे इस तरह से मसाज करना है दो से तीन मिनट तक, बिल्कुल हल्के हाथों से। एक बनाना का छिलका मसाज के लिए सफिशिएंट है। आप हाथ पैर में, स्किन में, कहीं भी आप इससे मसाज कर सकते हैं। आप देखेंगे कि चेहरे पे ग्लो आएगा, चेहरे पे चमक आएगी, बिल्कुल ग्लास स्किन हो जाएगी, यकीन मानिए। साथ ही साथ ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स अगर आपके हैं ना तो वो भी समस्या सही होगी, धीरे धीरे वो रिमूव होंगे। तो आपको इस तरह से छिलके से मसाज करनी है, ठंडे पानी से फेस को वॉश कर लेना है और बस गुलाब जल या फिर कोई भी टोनर लगा लें, आप देखेंगे कि चेहरा चमक जाएगा। आप हफ्ते में अगर इस टिप को अपनाते हैं ना तो लोग पूछेंगे कि कौन सा फेशियल कराते हैं। तो ये सीक्रेट आपको कैसा लगा, उम्मीद करती हूँ पसंद आया हो। अब देख लेते हैं एक और बहुत ही अमेजिंग सी टिप, बहुत बहुत खास टिप है और ये टिप है नीम को लेके। नीम एक ऐसा पेड़ है जो हर जगह बड़ी आसानी से मिल जाता है, लेकिन इसके फायदे हम लोग अच्छे से उठाते ही नहीं हैं। आपने देखा होगा कि सब लोगों के आसपास नीम का पेड़ होगा, लेकिन कभी आपने इसका सही से यूज़ किया है क्या? आज आप सुन लीजिए। अगर आप इसका इस्तेमाल नहीं भी करते थे तो आज के बाद आप करने लग जाएंगे।
आपको हमेशा नीम की ये जो सीख होती है ना तो इसके आगे के दो से तीन पत्ते तोड़ लेने हैं। और अगर सीजन है तो इसमें नए पत्ते आते हैं तो आप नए पत्ते का ही इस्तेमाल करिए। अगर सीजन नहीं है तो ये जो पुराने पत्ते हैं हमेशा इसमें पत्तियां आती रहती हैं। तो ये पूरी मोटी वाली जो डार्क कलर की है ना, ये नहीं लेनी होती, आगे आगे की दो से तीन पत्ती तोड़ लें। और अगर आपको इस तरह की नई पत्तियां मिल जाती हैं ना, तब तो सोने पे सुहागा है, क्योंकि ये कड़वी कम होती हैं। आप डार्क पत्ती भी ले सकते हैं, लेकिन वो कड़वी ज़्यादा होती हैं। अब आपको रोज़ सुबह खाली पेट कम से कम नीम की चार से पाँच पत्तियां चबा चबा के खा लेनी है। अभी आप जब स्टार्ट करेंगे ना, तब तो आपको ये बहुत कड़वी लगेंगी, लेकिन ये हैबिट में आ जाएंगी ना तो आपको फ़र्क ही नहीं पड़ेगा, यकीन मानिए। अब इसके मैं आपको फ़ायदे बताऊंगी। जिनको भी डायबिटीज़ है उनको ये पत्तियां ज़रूर खानी चाहिए। ये हमारे बैक्टीरिया से लड़ता है। इसमें एंटीसेप्टिक गुण होते हैं जो संक्रमण से बचाव करते हैं। अगर किसी को भी सांस में बदबू आ रही है ना, तो पत्तियां ज़रूर खाएं। इससे सांस की बदबू की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाती है। नसों से जुड़ी हुई कोई भी समस्या है तो आप नीम की पत्तियां ज़रूर खाएं। अगर आपको एलर्जी जैसी कोई भी बीमारी है तो आपको ये पत्तियां ज़रूर खानी है। और अगर कहीं फीवर आ रहा है, आपको होता है ना कई बार फीवर आ जाता है, तब भी आप इस पत्तियों का ज़रूर सेवन करें। ये खून की सफाई करता है, कैंसर जैसे बड़े रोग से बचाव करता है। और हाँ, अगर आपको शरीर में कहीं भी चकत्ते पड़ रहे हैं, खुजली हो रही है, त्वचा से जुड़ी हुई कोई भी बीमारी है, तो यह आपको बहुत ज़्यादा असर करेगा। अगर आंतों में कोई प्रॉब्लम है तब भी आप इसको खाएं। फोड़े फुंसी बार बार हो रहे हैं, आपको फंगल इन्फेक्शन है, रूसी है, फंगस है, कोई भी चीज़ है, तब भी ये पत्तियां बहुत फ़ायदा करती हैं। तो कुल मिला के बॉडी के लिए अमृत है और आप इसका ज़रूर सेवन करें। होप करती हूँ ये पूरी जानकारी बहुत अच्छे से समझ में आई हो और आपको पसंद भी आई हो। अब देख लेते हैं एक और बहुत अमेजिंग सी टिप। आज मैं बताऊंगी, जब हम खाना बनाते हैं ना तो हमेशा क्या गलती करते हैं। जब हम सब्जी चलाते हैं तो हम क्या करते हैं, इस तरह चम्मच को कढ़ाई में ठोकते हैं। चम्मच अगर लकड़ी का होता है ना तब तो चम्मच कट ही जाता है, और अगर चम्मच लकड़ी का नहीं है तब भी इस तरह से कढ़ाई में या फिर चम्मच में निशान तो बन ही जाते हैं। तो आज आपको छोटा सा तरीका बताऊंगी। कभी भी हमको चम्मच इस तरह से ठोकना नहीं है, क्योंकि हम मसाला वगैरह छुटाते हैं ठोक ठोक के, तो आपको एक स्पून रखना है और उससे इस तरह से मसाला छुटा देना है, जिससे क्या होगा, हमेशा चम्मच और कढ़ाई दोनों सेफ रहेंगे, इसमें कोई भी निशान नहीं बनेंगे और आराम से आप खाना भी बना पाएंगे। तो होप करती हूँ ये टिप भी बहुत ज़्यादा पसंद आई हो।